नमस्कार दोस्तों, RKELECTRONICJHARKHAND channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास रिपेयर होने के लिए एक पारलाइट आई हुई है। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये पारलाइट डेड कंडीशन में है, कस्टमर ने इसे छोड़ के गया हुआ है। शोभा कंपनी की पारलाइट है दोस्तों, और इसे हम रिपेयर करेंगे। और इसमें दोस्तों ये बिल्कुल नई है, शोभा कंपनी की है दोस्तों। आप देख सकते हैं इसकी पीछे बैक पीछे बैक में भी शोभा कंपनी की जो असेंबल है वो लगी हुई है। और ये दोस्तों इसमें डिस्प्ले आप देख सकते हैं, जो कि इसमें 12 वोल्ट फैन भी है और डीएमएक्स से चलाने के लिए इनपुट आउटपुट डीएमएक्स 512 कनेक्शन के लिए दिया हुआ है दोस्तों, एक्सएलआर। तो दोस्तों इसको आज हम रिपेयर करेंगे। और दोस्तों इसको रिपेयर कैसे करना है इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे दोस्तों, और क्या इस कंपोनेंट इसमें लगाएंगे वो आज हम देखेंगे। तो दोस्तों आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हम अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दोस्तों बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि दोस्तों डीजे से रिलेटेड हर तरह की वीडियो मैं आप लोगों के बीच लाता रहता हूं। तो आइए दोस्तों इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसकी स्क्रू जो है वो हम खोल लेते हैं, उसके बाद हम इसकी टेस्ट करके पहले दिखा लेंगे दोस्तों ये डेड कंडीशन में है या नहीं। सबसे ये तो मुझे हंड्रेड परसेंट कस्टमर ने बोला हुआ है ये ख़राब हो चुका है, तो मैं इसे खोल करके ही आपको दिखाता हूँ और आज इसकी रिपेयर कैसे करना है दोस्तों। और दोस्तों इसमें जो Power supply लगी हुई है, अधिकतर हमारी Power supply ही ख़राब होती है। तो दोस्तों इसे रिपेयर करने के लिए इसमें जो भी कंपोनेंट लगे हुए हैं सब एसएमडी में है दोस्तों। तो एसएमडी के जगह पे अगर आपके पास एसएमडी स्पेयर पार्ट्स अगर नहीं मिलते हैं दोस्तों, तो आप उसके जगह पर आप str module का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल इसमें अगर कोई ऐसा दिक्कत है दोस्तों तो हम भी str module का ही यूज़ करेंगे। और str module कैसे लगाना है दोस्तों वो आज हम देखेंगे। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों इसकी Power supply बिल्कुल ठीक है, देखने में तो कहीं बर्न नज़र नहीं आ रही है, लेकिन हम इसमें एसी इनपुट कनेक्शन करके देख लेंगे। इनपुट सप्लाई पहले देख लेते हैं दोस्तों। तो इसे हमने इनपुट कनेक्शन दे दिया है और अपने मल-, मल्टीमीटर को दोस्तों हम 600 की एसी वोल्ट में सेट करके रखा हुआ है, ये देख सकते हैं हमारी इनपुट वोल्टेज आ रही है। और हम फ्यूज में भी देख लेंगे दोस्तों, फ्यूज में भी हमारी ओके है, ये देख सकते हैं। तो दोस्तों हमारी इनपुट वोल्टेज ठीक है और ऊपर से कहीं भी नहीं लग रही है दोस्तों, इसकी Power supply जो है वो ख़राब नज़र तो नहीं आ रही है। अब इसकी एसएमडी जो है दोस्तों इस पीसीबी की उल्टी तरफ, उल्टी साइड लगी होती है नीचे की तरफ, तो इसे हम पीसीबी को बाहर निकालते हैं, सप्लाई को पहले बाहर निकाल लेंगे। और उससे पहले दोस्तों एक बार हम इसकी आउटपुट सप्लाई जो है दोस्तों वो देख लेते हैं, क्योंकि इनपुट तो हमारी हो रही है। अब देख लेते हैं कि हमारी आउटपुट है या नहीं। तो आउटपुट सप्लाई हमारी बिल्कुल बंद है दोस्तों। अब हम कंफर्म है कि मेरी Power supply ख़राब है, तो इसे हम बाहर निकाल लेंगे। और इसको निकालने के बाद इसमें देखेंगे दोस्तों क्या दिक्कत है।
दोस्तों अगर ये पावर सप्लाई अगर आपके साथ भी अगर ऐसा प्रॉब्लम आती है दोस्तों तो आप इस वीडियो को देख करके आप खुद से रिपेयर इसको कर सकते हैं और आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, आप इसकी जो शॉर्ट सर्किट हुई है ये आप बिल्कुल देख सकते हैं, ये जल चुकी है दोस्तों और एसएमडी रेजिस्टेंस लगी है वो सारे के सारे जल चुकी है। तो आप ये देख सकते हैं। तो अब इसमें str module का ही इस्तेमाल करेंगे दोस्तों, क्योंकि इसको रिपेयर करना इधर हमारे एरिया में तो एसएमडी पार्ट्स अवेलेबल जल्दी नहीं मिलती है। तो हमेशा हम इस दोस्तों इसके जगह पर हम ये पाँच चौबीस का जो str module है इसे हम यूज़ करेंगे। और ये इसको लगाना बिल्कुल आसान है दोस्तों, आप कोई भी S M P S supply में लगा सकते हैं इसको। और अगर आप इसकी कनेक्शन के बारे में जान लें तो आपको बिल्कुल ही आसानी होगी, ये कहीं भी कोई भी एस एम पी एस में सेट हो जाएगी। तो इसको जो ये जो हीट सिंक में टाइट है दोस्तों, बारह एन सिक्सटी का जो मॉस्फेट है, ये सॉरी str है दोस्तों, इसे निकाल लेते हैं हम। इस ट्रांजिस्टर को हम निकाल लेंगे दोस्तों और इस ट्रांजिस्टर को निकालने के बाद हम इसमें लगाएंगे। और दोस्तों इसकी जो str module है उसमें एक डायग्राम भी दे दिया गया है दोस्तों, अगर समझ में नहीं आता है किन्हीं भाई को अगर समझ में नहीं आता है तो आप डायग्राम देख करके भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये देख सकते हैं इसमें चार वायर की है दोस्तों, ये देख सकते हैं ब्लू और येलो, और इधर है दोस्तों इनपुट में है रेड और ब्लैक। तो ये देख सकते हैं दोस्तों सारा डायग्राम दिया हुआ है, जो कि फिल्टर कंडेंसर से आपका S M P S transformer जो है दोस्तों उसकी चॉपर होकर के निकलती है, उसमें हमारी रेड वाली जाएगी। और एक जो, जो आउटपुट में है दोस्तों सो हमारी डायोड के पॉजिटिव सिरे में येलो लगेगी जो सप्लाई में जाएगी बारह वोल्ट के लिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसके, आप इसको समझना बिल्कुल आसान है, आप डायग्राम के माध्यम से भी समझ सकते हैं। तो ये हमारी सप्लाई तीन सौ वोल्ट के लिए है दोस्तों, और ये हमारी जो पॉजिटिव है जो येलो वायर के लिए थी, और ये नेगेटिव कंडेंसर में दोस्तों। तो हम इसे अगर आप डायोड नहीं पहचान सकते हैं तो आप फिल्टर कंडेंसर में भी आप कनेक्शन दे सकते हैं। तो इसमें येलो जो है वो हमारी पॉजिटिव है दोस्तों, और ब्लू का कलर की जो वायर है वो हमारी नेगेटिव है। तो इसे हम कनेक्शन कर लेंगे दोस्तों। और कनेक्शन करने के बाद हम सबसे पहले कनेक्शन करने से पहले दोस्तों हम इसकी जो ट्रांजिस्टर लगी हुई है वो हम बाहर निकाल लेंगे। जब भी हम str module लगाएं दोस्तों तो सामने जो लगी हुई है ट्रांजिस्टर बारह एन सिक्सटी लगी होती है इसमें, उसे हम खोल देना है। और खोलने के बाद ही हम str module का इस्तेमाल करेंगे। और दोस्तों str module लगाने के बाद, इस मॉड्यूल को लगाने के बाद आप इसे सेपरेट तरीके से आप रख दें।
इन और आउट जो टेप होती है, कॉटन टेप दोस्तों, उसमें से आप इसे चिपका के प्रेस करके रख सकते हैं, या तो फिर अगर हीट सिंक वाली जगह है तो आप इसकी एस टी आर में टाइट कर सकते हैं। तो दोस्तों जहाँ पे बर्न हुई है वहाँ पे हम साफ़ कर लेते हैं, नहीं तो ये शॉर्ट सर्किट होती रहेगी। तो देख सकते हैं हमने इसे साफ़ कर लिया है। दोस्तों आपका समय ज़्यादा ना लेते हुए हमने वीडियो को थोड़ी सी यहाँ पे फास्ट किया हुआ है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने। तो आप देख सकते हैं हम इस सीरीज बल्ब का भी यूज़ कर लेंगे दोस्तों, और जो भी कंडेंसर में चार्ज है आप एक बल्ब होल्डर के माध्यम से डिस्चार्ज कर सक कर लीजिएगा, नहीं तो ये करंट देने के करंट देने के उपरांत इसमें चार्जिंग रह जाती है थोड़ी बहुत, जो कि आपको शॉक लगने का खतरा बनता है। तो हमने फ्यूज खोल दिया है दोस्तों, फ्यूज़ के जगह पे हम सीरीज बल्ब ही लगाएंगे ताकि आगे अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमारी फॉल्ट यहीं तक रह जाए, रहे, आगे नहीं बढ़ेगी। तो आप इसे भी ध्यान में रखें। ये देख सकते हैं ये हमारी फ्यूज के जगह पे हमने एक सौ वाट की बल्ब यूज़ करेंगे। तो ये हमारी कंप्लीट हो चुकी है दोस्तों। अब हम इसमें एस टी आर module लगाएंगे। तो ये हमारी एस टी आर module है दोस्तों, ये देख सकते हैं। तो इसे हम कनेक्शन करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम इसकी कनेक्शन के बारे में वीडियो आपको बता चुका हूँ। अगर आपको समझने में दिक्कत होती है दोस्तों तो इसे इसकी जो बॉक्स है हम उसमें आप उसमें देख सकते हैं, उसमें एक डायग्राम लगी हुई है। उस डायग्राम में के माध्यम से भी आप समझ सकते हैं दोस्तों। तो ये जो डायोड की पॉजिटिव है, हम उसमें येलो कलर की वायर सोल्डिंग करेंगे जो भी डायोड की पॉजिटिव में है दोस्तों। और इसकी जो ब्लू कलर की वायर है वो हमारी नेगेटिव है। और उसके बाद दोस्तों ये जो रे, जो रेड है वो हमारी सप्लाई के लिए दोस्तों, जो कि हमने जो ट्रांजिस्टर खोला हुआ था उसकी बेस पर हमें कनेक्शन देना है। वहाँ पे 300 वोल्ट सप्लाई के लिए जो जाती है दोस्तों S M P S transformer के माध्यम से, तो उसी के तरफ से हमें S M P S transformer के तरफ से हमें इसमें देना है सप्लाई। ऐसा नहीं है दोस्तों कि हम फिल्टर कंडेंसर के फिल्टर कंडेंसर के डायरेक्ट सप्लाई में हम जोड़ दें, ऐसा नहीं करना है, नहीं तो हमारी एस टी आर module ख़राब हो जाएगी। दोस्तों फिल्टर कंडेंसर से जो सप्लाई जाती है S M P S transformer में, उसकी दूसरी पिन में हमें देना है। और ब्लैक जो है वो हमारी ग्राउंड है दोस्तों, नेगेटिव है। तो ये हमारी कनेक्शन हो चुकी है। अब दोस्तों इसमें हम लाइन इनपुट करके देख लेते हैं। उसके बाद दोस्तों लाइन इनपुट करने के बाद इसमें मल्टीमीटर से वोल्ट सप्लाई नाप लेंगे। ये देख सकते हैं इसकी कनेक्शन, बिल्कुल कनेक्शन इजी है दोस्तों। और ये कोई भी Power supply में सेट हो जाती है। और ये इसकी प्रीसेट है, ये देख सकते हैं आप। इसी प्रीसेट से हमें वोल्टेज सेट कर लेना है, तो अभी हम सेट करके भी दिखाएंगे।
तो अभी हम इसमें लाइन इनपुट करेंगे और लाइन देने के बाद हम देखेंगे दोस्तों हमारी STR module काम कर रही है या नहीं। तो ये आप देख सकते हैं ये हमारी मेन कोड है। हम इसमें लाइन इन करेंगे। तो ये हमारी लाइन हमने इन कर दिया दोस्तों। ये देख सकते हैं हमारी एलईडी Power supply की एलईडी जल चुकी है। अब हम इसमें वोल्टेज नाप लेंगे कितनी हमारी आउटपुट वोल्टेज दे रही है। तो दोस्तों एक पिन एक तरफ जो है दोस्तों जो फ़ैन वाली कनेक्टर है वहाँ पे हमें 12 वोल्ट मिलनी चाहिए। तो ये देख सकते हैं थोड़ी सी लाइट की वजह से नहीं दिख पा रही दोस्तों, फ्रेश करके दिखाते हैं आपको। तो ये देख सकते हैं दोस्तों 7.3 वोल्ट मिल रही है। तो दोस्तों इसे हमें बढ़ा लेना है और इसकी जो सबसे पहले इसकी जो प्रीसेट है यहाँ से हम एडजस्ट करते हैं इसको। तो देख लीजिए आपको दोस्तों जितना में सेट करना है, जितनी वोल्टेज में रखनी है दोस्तों, जितना वोल्ट हमें सेट करना है दोस्तों उतना हम सेट कर लेंगे। देख लीजिए 7.3 से 9.2 हो गया, हो चुका है। थोड़ी सी और हम प्रीसेट को घुमाएंगे, थोड़ी सी और घुमा लेते हैं, उसके बाद फिर हम नाप लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे हमारी जो फ़ैन वाली कनेक्टर है इसमें 12 वोल्ट हमें मिलनी चाहिए। तो देख सकते हैं दोस्तों 10.3 वोल्ट हो चुका है। थोड़ी सी और बढ़ाएंगे हम, थोड़ी सी वोल्ट हम और बढ़ा लेंगे। अब देख लेते हैं दोस्तों दस पॉइंट दस पॉइंट नाइन वोल्ट हो चुका है दोस्तों। थोड़ी सी और हम एडजस्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इसे सेट करना बिल्कुल ही आसान है। और दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें दोस्तों। और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों आप देख देख सकते हैं लगभग ग्यारह वोल्ट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, इतना में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम इसमें सारे कनेक्टर जो है वो हम लगा लेते हैं और लगाने के बाद इसको एक बार हम जला के चेक कर लेते हैं दोस्तों कि हमारी कामयाबी सफल हुई है या नहीं। तो ये देख सकते हैं हमने फ़ैन वाली कनेक्टर लगा चुका हूँ और ये अब हम इसकी जो डिस्प्ले वाली कनेक्टर है इसे भी हम लगा लेंगे और लगाने के बाद देखेंगे दोस्तों। तो ये हमने कनेक्टर लगा चुका हूँ और ये देख सकते हैं आप। तो दोस्तों अगर वीडियो अगर आपको पसंद आएगी तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर अच्छी लगे दोस्तों तो कम से कम एक लाइक ज़रूर करें ताकि मैं आप लोगों के बीच और अधिक से अधिक जानकारी लेकर के आता रहूं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, हम इसी तरह से देख सकते हैं आप, ये हमारी कामयाब हो चुकी है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।